Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम मोशन पोएम डिस्कस करेंगे जो कि Octavio Paz की लिखी हुई है। आप में से बहुत लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि मैं मोशन पढ़ाऊँ, तो इसीलिए आज मैं इसके ऊपर वीडियो लाई हूँ। तो चलिए पोएम शुरू करते हैं। पहला लाइन है, if you are the amber mare I am the road of blood. तो फिर यहाँ पे पोएट कह रहे हैं कि अगर तुम एक घोड़ी हो, मेयर का मतलब घोड़ी होता है, फीमेल horse, और एम्बर जो है वो एक फॉसिल होता है एक तरह का, बहुत पुराने जो प्लांट्स वगैरह होते हैं उनके अंदर एक गोल्डन कलर का ये फॉसिल बनता है, बहुत सालों तक रहते रहते उसको एम्बर बोलते हैं। और बहुत ही शाइनी होता है और बहुत खूबसूरत होता है दिखने में। तो यहाँ पे एम्बर का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि उसका जो शाइनी गोल्ड कलर है वैसा गोल्ड कलर की घोड़ी को दर्शाया गया है। तो अगर तुम गोल्डन रंग की घोड़ी हो तो फिर मैं रास्ता हूँ। कैसा रास्ता? ब्लड, खून से भरा रास्ता। तो फिर यहाँ पे एक्चुअली पोएट जो है एम्बर मेयर घोड़ी के रूप में शांति, पीस को दर्शा रहे हैं और खून के रास्ते के हिसाब से वॉयलेंस को, मतलब खून खराबा और जो भी वॉयलेंट बिहेवियर, एंगर होता है, नफ़रत होती है, उसको दर्शा रहे हैं। If you are the first snow I am he who lights the hearth of dawn. तो फिर अगर तुम पहला स्नो हो, पहला बर्फ़ हो जो बर्फ़ गिरता है, तो मैं कौन हूँ? मैं वो हूँ जो कि डॉन मतलब सुबह का, सुबह में जो रोशनी फैलाता हूँ। सुबह में यहाँ पे हर्थ का मतलब होता है जहाँ पे हम बॉनफायर करते हैं तो आग लगाते हैं, उसके नीचे जो ज़मीन होती है उसको हर्थ बोलते हैं। तो फिर यहाँ पे कह रहा है कि मैं वो हूँ जो कि हर्थ ऑफ डॉन, सुबह के उस ज़मीन को मैं जलाता हूँ, उसमें रोशनी करता हूँ। तो फिर यहाँ पे सुबह रोशनी कौन देता है? सूरज देता है। तो अब पक्का यहाँ पे सन को बोल, बोल रहा है इनडायरेक्टली। तो फिर देखिए यहाँ पे फिर से हो गया, एक में स्नो बोला, अब वो खुद को बोल रहा है गर्मी, सन से कंपेयर कर रहा है। आप हर लाइन में ऐसे पोएम में नोटिस करेंगे, हर दो दो लाइन में यहाँ पे ऑपोजिट चीज़ों को दर्शाया गया हुआ है। एक्चुअली इस पोएम का थीम ही वही है कि नेचर में हर चीज़, नेचर का हर कोई एस्पेक्ट में आपको मिलेगा कि नेचर ने हर चीज़ पेयर में बना रखी है, हर चीज़ का एक ऑपोजिट ज़रूर होता है। जैसे एक सिक्के के दो साइड होते हैं, वैसे ही नेचर में हर चीज़ का एक अपोजिट होता है। अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव भी होता है, दिन है तो रात भी होता है, ठंड है तो गर्मी भी होती है। तो ये जो डुअलिटी है नेचर का, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, ये अल्टीमेट ट्रुथ है। और वही चीज़ को समझाने के लिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू, अलग-अलग चीज़ों के थ्रू पोएट ने इन सारी बातों को दर्शाया है। जैसे कि पहले लाइन में उन्होंने पीस और वायलेंस का बताया, उसके बाद वाले लाइन में उन्होंने ठंड और गर्मी का बताया, उसके बाद देखते हैं, if you are the tower of night I am the spike burning in your mind. तो फिर अगर तुम रात के टावर हो तो फिर मैं तुम्हारे मन में जल रहा एक स्पाइक हूँ। मतलब जो रोशनी की जो एक सोर्स होता है, आग का एक सोर्स जहाँ से आग निकल रही होती है, जहाँ से लाइट निकल रही होती है, एक स्पाइक जैसा, और वहाँ से रेज निकलते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं, उसको स्पाइक बोलते हैं। तो फिर जैसे कि टावर्स में देखा होगा आपने, बीच में एक लाइट लगा होगा, चारों तरफ से खिड़की से ऐसे रेज आ रहे होंगे, जैसे कि वैसा दिख रहा होगा जैसे स्पाइक निकल रहा है, जैसे पॉर्क्यूपाइन के स्पाइक्स होते हैं वैसे टाइप के। तो फिर उसी चीज़ को यहाँ पे बताया गया है। तो फिर देखिए यहाँ पे नाइट है, ऊपर से उसमें वापस रोशनी की बात की गई है, मतलब डार्क और लाइट, अंधेरा और रोशनी, ये दोनों भी पेयर है, ऑपोजिट है। If you are the morning tide I am the first bird's cry. तो अब ये कह रहा है कि अगर तुम मॉर्निंग टाइड हो, मतलब सुबह समंदर में जो टाइड आती है, तो मैं हूँ एक पक्षी का पहला पहला जो वो रोता है वो मैं हूँ। If you are the stone altar I am the sacrilegious hand. हाँ, तो आप सोच रहे होंगे कि मॉर्निंग टाइड और बर्ड के रोने से यहाँ पे क्या मतलब लिंक है। तो फिर जब कोई पक्षी पैदा होता है तो वो सबसे पहले क्या करता है, रोता है। हर ऑर्गेनिज्म सबसे पहले रोता है। तो फिर फर्स्ट बर्ड्स क्राई, तो जब पंछी पहली बार रोया, यहाँ पे जन्म को दर्शाया जा रहा है। और मॉर्निंग टाइड जो है, टाइड जैसा कि आप जानते हैं बहुत खतरनाक होती है, अगर कोई टाइड में फंस गया तो जान भी ले सकता है। तो फिर यहाँ पे इनडायरेक्टली डेथ को दर्शाया गया है, अगर जन्म है तो मौत भी है। If you are the stone altar I am the sacrilegious hand. Stone altar मतलब चर्च वगैरह में या मंदिर वगैरह में आपने देखा होगा, भगवान के सामने कुछ एक टेबल टाइप का रखा जाता है जिसके ऊपर की भगवान को दिया चढ़ाते हैं या फिर कैंडल्स चलाते हैं या फिर कुछ भी फूल वगैरह ऑफर, जो भी हमारा ऑफरिंग होता है, जो भी चढ़ावा होता है दिया जाता है, तो उसको ऑल्टर बोलते हैं। तो पत्थर का बना हुआ ऑल्टर अगर तुम हो तो फिर मैं सैक्रिलीजियस हैंड हूँ। सैक्रिलीजियस मतलब एथिस्ट, मतलब जो लोग बिलीव नहीं करते हैं, भगवान पे बिलीव नहीं करते हैं और भगवान के जो नियम है, भगवान के जो इज्जत है, भगवान के बात को वो लोग नहीं मानते और भगवान को बार बार अपमान करते हैं। जो भगवान हमको सिखाते हैं कि ऐसा करना चाहिए वैसा करना चाहिए, वो उसका ठीक उल्टा करते हैं, हमेशा भगवान के सारे रूल्स का अपमान करते हैं। तो मोस्टली हम सिनर्स कह सकते हैं, जो लोग पाप करते हैं, पापी होते हैं।
तो फिर पापी हाथ को वहाँ दर्शाया गया था। If you are the sleeping land I am the green cane अगर तुम सोता हुआ ज़मीन हो तो फिर मैं ग्रीन कलर का, हरा रंग का केन हूँ। केन का मतलब एक लाठी टाइप का होता है, जिसको पकड़ के लोग चलते हैं, बूढ़े लोग अक्सर पकड़ के चलते हैं, आपने देखा होगा। एक हैंडल टाइप का होता है उसमें हाथ में पकड़ने के लिए और एक लाठी होता है बड़ा सा, उसको केन बोलते हैं। तो फिर यहाँ पे आप सोच रहे होंगे लैंड के ऊपर केन कहाँ से आ गया? तो फिर यहाँ पे लैंड के, लैंड यहाँ पे सो रहा है, उसके ऊपर केन है, केन सीधा होता है, अपराइट रहता है, मतलब खड़ा रहता है। तो फिर यहाँ पे फिर से दो अपोजिट चीज़ों को दर्शाया गया है। एक जगह में स्लीपिंग लैंड है, मतलब सो रहा हुआ लैंड है, नींद है। दूसरी जगह में हमारा कॉन्शियसनेस है, एक अनकॉन्शियसनेस मतलब हमारा, हम जब सोए हुए होते हैं और जब हम जागे हुए होते हैं यानी कॉन्शियस होते हैं, हमें सब कुछ पता चल रहा होता है कि आसपास क्या हो रहा है। और यहाँ पे केन आप ये भी बोल सकते हो कि ग्रीन कलर बोला गया है, मे बी ग्रास को दर्शाया जा सकता है क्योंकि ग्रास लैंड के ऊपर उगता है और उड़ता हुआ गैस केन की तरह ही दिखता है, केन भी वैसा ही दिखता है लगभग, तो उसके साथ कंपेयर किया गया है। और इसका मेन जो थीम है वो है सोना, हमारा नींद, और जब हम नींद के बाहर होते हैं यानी अवेक होते हैं, स्लीपिंग और awake. If you are the wind sleep I am the buried fire. तो फिर अगर तुम हवा हो तो फिर मैं आग हूँ। If you are the water's mouth I am the mouth of moss. तो फिर अगर तुम पानी, पानी का माउथ हो, मतलब कोई भी वाटर बॉडी का जो होता है उसमें एक, आप समझ लो कि पॉन्ड होता है, तो पॉन्ड का एक सरफेस होता है ना, उसके बाद तो वो डीप में जाता है, नीचे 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 जाता है। तो फिर वो जो उस ऊपर वाला हिस्सा है उसको बोल रहे हैं माउथ। ऐसा लगता है कि बड़ा सा माउथ है जिसके अंदर बहुत सारा पानी है, वो गड्ढा जो है एक बड़ा सा माउथ हो गया है। तो वैसा ही उसी टाइप का एक इंटरप्रिटेशन है। If you are the water's mouth I am the mouth of moss. तो मैं मॉस मतलब जो लाइकन टाइप का होता है, मॉस प्लांट्स होते हैं पानी में, ग्रीन ग्रीन कलर के उग जाते हैं, आपने देखा होगा पॉन्ड में, जब बहुत टाइम रह जाता है अनयूज्ड होके तो फिर वहाँ पे मॉस उग जाते हैं। तो फिर यहाँ पे वही चीज़ बताई है। If you are the forest of the clouds I am the axe that parts it. अगर तुम बादलों से भरा फॉरेस्ट हो मतलब जंगल हो, तो फिर मैं वो एक्स हूँ जो कि उसको काट देता है, उसको काट के टुकड़े टुकड़े कर देता है। तो फिर यहाँ पे क्लाउड्स के झुंड को बोला गया है। ऊपर से कैसा लगता है, जब ऊपर से हम फॉरेस्ट देखेंगे तो फिर ग्रीन कलर के क्लाउड जैसा लगता है कि नहीं? फिर जब क्लाउड्स के ऊपर से हम देखेंगे तो फिर वो सारा कैसा लगता है, सारा एक साथ पूरा कवर होके ऐसा लगता है कि बहुत सारे पेड़ है। तो उसी चीज़ को कंपेयर किया गया है।
तो फिर मैं वो एक्स हूँ जो कि क्लाउड को टुकड़े टुकड़े कर देता है। तो क्लाउड को टुकड़े टुकड़े क्या कर, कौन सी चीज़ है जो क्लाउड के टुकड़े करते हैं? वो है सनरेज। तो यहाँ पे अगेन रेन और वेटनेस को ड्राइनेस के साथ कंपेयर किया गया है। If you are the profaned city I am the rain of consecration. Profaned city मतलब जहाँ पे भगवान के लिए कोई जगह नहीं है, जहाँ पे कोई भगवान को नहीं मानता, जहाँ पे कोई भी मोरल वैल्यूज़ नहीं है लोगों में, उसको प्रोफेंड बोलते हैं। अगर तुम वैसा एक शहर हो जहाँ पे भगवान को नहीं मानता है कोई, जहाँ पे कुछ भी मोरल वैल्यूज़ नहीं है, तो फिर मैं रेन ऑफ कॉन्सेक्रेशन हूँ, बारिश हूँ। किस चीज़ का? डिक्लेरेशन का। कॉन्सेक्रेशन मतलब जब ऐलान किया जाता है, या फिर कोई आकाशवाणी टाइप का कह सकते हो, या फिर कोई घोषणा कह सकते हो। मैं घोषणा हूँ, घोषणा इस चीज़ का कि भगवान होते हैं, मोरल वैल्यूज़ भी होते हैं, और अब से इस सिटी में जहाँ अब तक पूजा नहीं होती थी अब पूजा होगी। तो वहाँ पे, यहाँ पे डिवोशन और एथिज्म को बोला गया है। कुछ लोग एथिस्ट होते हैं और कुछ लोग डिवोटी होते हैं, उस चीज़ को दर्शाया गया है। If you are the yellow mountain I am the red arms of lichen. अगर तुम आ, सब आ, अगर तुम येलो कलर के माउंटेन हो, पहाड़ हो, तो फिर मैं क्या हूँ? मैं आर्म्स हूँ, हाथ हूँ लाइकन का। लाइकन एक टाइप का प्लांट होता है, उसमें एक फंगस होता है, आपने अगर पढ़ा होगा बायोलॉजी में भी, तो लाइकन एक टाइप का प्लांट होता है, रेड रेड कलर का, छोटा छोटा होता है, बहुत ही छोटा होता है, और कभी कभी माउंटेन्स में कवर भी हो जाता है, जिसकी वजह से लाल लाल कलर के दिखते हैं mountains. If you are the rising sun I am the road of blood. तो फिर फिर से वो जो पहला लाइन था I am the road of blood, वो यहाँ पे फिर से आ गया। If you are the rising sun, यहाँ I am the road of blood. तो फिर यहाँ पे लेकिन ब्लड का मीनिंग अलग दर्शाया गया है क्योंकि सन के साथ कंपेयर किया गया है। अब राइजिंग सन है मतलब सूरज उग रहा है, दिन शुरू हो रहा है, तो फिर आप इससे लाइफ के साथ इंटरप्रेट कर सकते हो कि लाइफ शुरू हो रही है। अगर कोई पैदा हो रहा है तो उसका लाइफ शुरू हो रहा है। And I am the road of blood. खून कब निकलता है? जब इंसान मरता है, या फिर खून खून करना बोलते हैं इंसान को मारना, या कोई कोई भी जीव जंतु हो, डेथ हो जाती है, तो फिर यहाँ पर डेथ को दिखाया गया है, अगेन बर्थ एंड डेथ को। तो फिर ओवरऑल पोएम अगर आपको अच्छे तरह से समझ आ गई होगी कि यहाँ पे डुअलिटी ऑफ नेचर दर्शाया गया है। नेचर के जो अपोजिट चीज़ें, हर चीज़ें पेयर में बनी हुई है। नेचर के हर चीज़ में के दो पहलू होते हैं, कुछ भी चीज़ सिंगल नहीं बनाया गया है, डुअलिटी में पेयर्स में बनाया गया है। जैसा कि मैंने कहा, अच्छा होगा तो बुरा भी है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव है, रात है तो दिन भी है, रोशनी है तो अंधेरा भी है, और जैसे कि सूखा कुछ है तो फिर गीला चीज़ भी होता है, गर्मी होती है तो ठंड भी होती है, मीठा होता है तो नमकीन भी होता है। तो फिर ये जो डुअलिटी है उसी को यहाँ पे दर्शाया गया है, जो कि नेचर का बहुत एक इम्पॉर्टेंट लॉ है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पोएम पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जल्दी जल्दी वीडियो को सब जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करिए, ताकि मैं और ज़्यादा जल्दी जल्दी वीडियोस पोस्ट कर पाऊँ। याद रखिए, जितनी जल्दी सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगी उतनी ही जल्दी जल्दी वीडियोस आएंगी। तो इसीलिए सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लोगों को वीडियो दिखाइए। और फिर हम चलते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.